एक हिंदू पुजारी द्वारा इस्लाम धर्म के पैगंबर के लिए कुछ अपशब्दों का प्रयोग किया गया, जिससे नाराज होकर nagpur के सभी मस्जिदों के मौलानाओं द्वारा सक्करदरा पुलिस थाने में सोमवार को शिकायत दर्ज कराई गई। इस संदर्भ में कुछ मौलानाओं ने बीसीएन समक्ष अधिक जानकारी साझा की। भारत एक ऐसा देश है जहां धार्मिक विविधता और धार्मिक सहिष्णुता को कानून तथा समाज दोनों द्वारा मान्यता प्रदान की गई है। भारत के पूर्ण इतिहास के दौरान धर्म का यहाँ की संस्कृति में एक महत्वपूर्ण स्थान रहा है। किसी भी धर्म या मजहब के बारे में कोई भी चीज बोलना जो उस धर्म की भावनाओं को आहत करे, ये कानूनी तौर पर भी गलत माना गया है। इसी बीच हिंदू धर्म के पुजारी नरसिम्हानंद सरस्वती ने इस्लाम धर्म के पैगंबर के लिए कुछ अपशब्दों का प्रयोग किया, जिससे इस्लाम धर्म को मानने वाले लोगों की भावनाएं आहत हुई है। इसी के चलते nagpur के सभी मस्जिदों के मौलानाओं द्वारा सक्करदरा पुलिस थाने में सोमवार को नरसिम्हानंद सरस्वती द्वारा दिए गए बयान के विरोध में शिकायत दर्ज की गई। इस संदर्भ में मोहम्मद शाकिर अजा इन्होंने अधिक जानकारी साझा की।
ये हमारे मजहबी मामलात में आजकल जो है हिंदुस्तान में बहुत सारे लोग बहुत दखल अंदाजी कर रहे हैं और इस्लाम और पैगंबर इस्लाम के ताल्लुक़ से इंतहाई दर्जे की घिनौनी जो है साजिश के तहत तौहीन कर रहे हैं, जिससे मुसलमानों के जज्बात भड़क रहे हैं। हाल ही में वसीम रिजवी जैसे आदमी ने जो है कुरान के बारे में कुछ बातें कही, जिससे मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंची। और अभी हाल ही में अ, नरसिम्हानंद सरस्वती जो एक मंदिर का जो है वो पुजारी है, उसने बड़ी घिनौनी हरकत की और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से बहुत ही नाज़ेबा कलिमात उसने कहे, जिससे नौजवानों में, हमारे लोगों में जो है गम गुस्सा है, जिसके तहत हिंदुस्तान में जगह जगह उसके ताल्लुक़ से जो है कंप्लेंट डाली जा रही है, एफ आई आर दर्ज हुई है। उसी के तहत यहाँ के खरबी, ताजाबाद शरीफ, हसन बाग, कर्नल बाग, इस तरीके जो इलाके के पूरे मौलाना हजरात जो है, अइम्मा हजरात, वो पूरी आज उन्होंने मीटिंग ली और सभी लोगों ने मिलकर जो है सक्करदरा पुलिस थाने में कंप्लेंट डाली इसके ख़िलाफ़ कि ऐसे आदमी को जो है गिरफ़्तार किया जाए, इस पर सख्त से सख्त जो है सज़ा इसको दी जाए, ताकि हिंदुस्तान का माहौल जो है वो अमन व शांति के तहत जो है यहाँ का माहौल पूरा अमन व शांति के तहत बना रहे।
इस दौरान उन्होंने BCN NEWS के माध्यम से अपील की है कि देश की अमन और शांति को बरकरार रखते हुए इस संदर्भ में जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए और हमें न्याय दिया जाए।
जैसा कि अभी आपने सुना, और हमारे हिंदुस्तान को जो है गंगा जमुनी तहज़ीब कहा जाता है, और हम आज देखते हैं कि हमारे इस हिंदुस्तान मुल्क में ये तहज़ीब कहीं खो सी गई है।
मज़हब इस्लाम ये अमन व शांति का पैगाम देने वाला मज़हब है। हम किसी भी मज़हब को टारगेट नहीं करते, लेकिन आए दिन देखा जा रहा है कभी वसीम रज़वी के नाम से तो कभी नरसिम्हानंद सरस्वती के नाम से ये मज़हब इस्लाम को टारगेट करते हैं। और ख़ासकर अभी जो इसने किया है सरस्वती ने, वो इन्होंने किया है कि हमारे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को टारगेट किया और आपको बहुत ही जो है कि आपकी शान में गुस्ताखी की है। तो हम और हमारी कौम मुस्लिम इसमें बड़े जो है कि जज्बात में है और बड़ा शदीद जो है कि एक गुस्सा हमारे कौम में ये इसका पड़ा हुआ है। तो बस हम इस news चैनल के माध्यम से ये कहना चाहेंगे कि हमारे मुल्क में जो अमन व शांति का जो माहौल है उसको बरकरार रखा जाए और इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, उसे जो है कि अरेस्ट किया जाए, अरेस्ट हो चुका है तो उस पर कार्रवाई भी की जाए।
भारत देश विविधता में एकता का प्रतीक है और संविधान के अनुसार किसी भी व्यक्ति द्वारा किसी धर्म या मजहब के लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाई जाती है तो वो सरासर अनुचित है। कैमरा पर्सन माइकल के साथ दिशा हटवार की रिपोर्ट।